Hey everyone, welcome back. आज हम डिस्कस करने वाले हैं AMU Urdu grammar के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस 2011 से लेके 2022 तक AMU में उर्दू ग्रामर के कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आज हम उनके आंसर देखेंगे और उन पर डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं उन लोगों को बता दूं जिन्होंने कभी उर्दू ग्रामर नहीं पढ़ी हुई है, हमारे चैनल पे AMU 9th entrance के लिए पूरे उर्दू ग्रामर की सीरीज़ अपलोड है। आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी, वहाँ से वीडियोस देख लें, फिर आपको आंसर करने में और मज़ा आएगा। चलिए शुरू करते हैं। 2022 में कोई भी उर्दू ग्रामर का क्वेश्चन नहीं आया हुआ था, तो हम देखेंगे 2021 में। 2021 में एक क्वेश्चन आया हुआ है। क्वेश्चन है, एक जैसे आवाज़ और हर्फ पर ख़त्म होने वाले अल्फाज को क्या कहते हैं? एक जैसे आवाज़ और हर्फ पर ख़त्म होने वाले अल्फाज को क्या कहा जाता है बच्चों? यहाँ पे ऑप्शन सी सही रहेगा, काफिया। ठीक है, प्रिपेयर भी करते जाना, रिवीजन करते जाना। क्या सही रहेगा? काफिया। काफिया ऐसे अल्फाज होते हैं जो एक जैसे आवाज़ और एक जैसे हर्फ पर ख़त्म होते हैं, जैसे अलबम, सरगम। यहाँ पे क्या हो रहा है? ख़त्म मीम पे हो रहे हैं, एक जैसे हर्फ है। अलबम भी मीम पे ख़त्म हो रहा है, सरगम भी मीम पे ख़त्म हो रहा है, और इनकी आवाज़ भी लास्ट में क्या आ रही है? माँ की आ रही है। तो ऐसे अल्फाजों को क्या कहा जाता है? काफिया कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। 2022 में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, लफ्ज़ आग आग बगूला होना क्या है? ऑप्शन ए जुमला है, मुतज़ाद, मुतरादिफ, ऑप्शन डी है मुहावरा। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है आपका वो है ऑप्शन नंबर डी, मुहावरा। लफ्ज़ आग बगूला होना एक मुहावरा है। फिर आपसे 2019 में क्वेश्चन पूछा गया है, 2021 में भी और 2020 में भी एक एक क्वेश्चन पूछे गए हैं बस ग्रामर के। फिर 2019 में क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, ऐसे अल्फाज जिनके माने और इमला मुख्तलिफ हों लेकिन आवाज़ एक हो, उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन क्या है आपका? पहला ऑप्शन है हम आवाज़ लफ्ज़, दूसरा है मुरक्कब लफ्ज़, तीसरा है मुतरादिफ लफ्ज़, चौथा है हम वज़न लफ्ज़। यहाँ पे सही आपका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हम आवाज़ लफ्ज़। हम आवाज़ लफ्ज़ क्या होते हैं बच्चों? वो ऐसे अल्फाज होते हैं जिनके इमला मुख्तलिफ हो, स्पेलिंग डिफरेंस होती है और उनकी मीनिंग भी डिफरेंस होती है, लेकिन जब हम उन्हें बोलते हैं तो उनकी आवाज़ एक जैसी आती है। ठीक है, क्या कहते हैं? जैसे आम, एक खाने वाला आम होता है, एक आम होता है कॉमन, एक आम होता है, एक आम होता है, दोनों के इमला मुख्तलिफ हैं, एक अलिफ से शुरू हो रहा है, एक आइन से शुरू हो रहा है, लेकिन इनकी जो आवाज़ है बोलने पे आम, उसको भी आम बोलेंगे। ठीक है, तो आवाज़ एक जैसे होते हैं लेकिन स्पेलिंग और मीनिंग डिफरेंस करते हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे? हम आवाज़ लफ्ज़। आगे बढ़ेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 2019 का ही है। क्वेश्चन है, इसम फ़ाइल की तारीफ़ मंज़र चजील में से एक है। इन चारों में से ऑप्शन में से आपको बताना है इसम की तारीफ़ क्या है।
इसमें फ़ाइल की तारीफ़ क्या है? सॉरी, ऑप्शन ए है किसी काम को ज़ाहिर करके, किसी काम का होना ज़ाहिर हो, किसी काम की नौइयत को ज़ाहिर करे, किसी काम के करने वाले को ज़ाहिर करे। तो इसमें फ़ाइल हमने क्या पढ़ा था? इसमें फ़ाइल वो होता है जो किसी काम को करने वाले को ज़ाहिर करे। यहाँ पे ऑप्शन डी सही रहेगा आपका। इसमें फ़ाइल क्या है? इसमें फ़ाइल किसी काम के करने वाले का ज़ाहिर कहता है। जैसे हाफिज़, हाफिज़ क्या होता है? हिफ्ज़ करने वाला। मुसाफिर, मुसाफिर कौन होता है? सफ़र करने वाला। तो यहाँ पे काम जो कर रहा होता है वही होता है हमारा इसमें फ़ाइल। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 2018 से। क्वेश्चन है सिफत की पहचान कीजिए। इन चारों में से बताना आपको सिफत कौन सा है। ऑप्शन ए है मवेशी, ऑप्शन डी है पत्थर, ऑप्शन सी है हम, ऑप्शन डी है ख़राब। यहाँ पे जो सही ऑप्शन है आपका वो है ऑप्शन डी ख़राब। सिफत क्या होती है? सिफत वो चीज़ है जो इस्म की कैफियत, हालत या उसकी अच्छाई बुराइयों को ज़ाहिर करे। तो यहाँ पे ख़राब क्या है? एक बुराई है, इस्म की बुराई ज़ाहिर करते हैं हम इससे, उसे क्या कहेंगे? सिफत कहेंगे। आगे बढ़ेंगे हम, फिर हमारा क्वेश्चन 2017 से है, सॉरी 2016 से फिर हमारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन है लफ्ज़ आग बगूला होना क्या है। देखो क्वेश्चन रिपीट कर गया, ये पूछ चुका है पहले, लेकिन फिर उन्होंने 2016 का क्वेश्चन था, आगे भी उन्होंने रिपीट किया। क्या है लफ्ज़ आग बगूला? ऑप्शन ए जुमला, ऑप्शन बी मुतज़ाद, ऑप्शन सी मुतरादिफ, ऑप्शन डी मुहावरे। तो हमें पता है क्या है लफ्ज़ आग बगूला, ऑप्शन डी मुहावरा। आगे बढ़ेंगे हम, फिर क्वेश्चन, अ, 2016 से ही है। क्वेश्चन है हाफिज़ का इस्म फ़ाइल बताइए। अभी मैंने बोल दिया हाफिज़ कौन होता है, हिफ्ज़ करने वाला। यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा आपका। फिर हम देखेंगे क्वेश्चन है आपका 2015 से, क्या है? मुरक्कब लफ्ज़ पर निशान लगाइए। चारों में से कौन सा मुरक्कब लफ्ज़ है वो बताना है आपको। ऑप्शन ए है मरगूब, ऑप्शन डी है तिलमिलाना, ऑप्शन सी है मजाल, ऑप्शन डी है हुज्जतबाजी। तो यहाँ पे सही आंसर है आपका ऑप्शन डी। मुरक्कब लफ्ज़ क्या है? हुज्जतबाजी। मुरक्कब लफ्ज़ हमने क्या पढ़े थे? मुरक्कब लफ्ज़ वो होते हैं जो किसी के शुरू या आखिर में जुड़ने से बने, ठीक है। तो मुरक्कब लफ्ज़ यहाँ पे क्या है? हुज्जतबाजी। हुज्जत एक दूसरा अल्फाज है और बाजी दूसरा अल्फाज है, दोनों जुड़ के बनते हैं, उन्हें क्या कहेंगे? मुरक्कब अल्फाज। आगे बढ़ना है हमें। फिर हमारा क्वेश्चन है 2015 से। क्वेश्चन क्या है? फ़ेल की तारीफ़ बताइए। फ़ेल क्या होता है? इस्म की जगह बोला जाए, इस्म की तारीफ़ बताए, इस्म की बुराई बताए, काम करना या होना बताए। तो हमने क्या पढ़ रखा है पहले? फ़ेल क्या होते हैं? काम का करना या होना जिनसे ज़ाहिर हो उन्हें हम फ़ेल कहते हैं। यहाँ सही ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन डी।
फिर से रिपीट करूंगी, जिन्होंने वीडियोस नहीं देख रखी हैं, कॉन्सेप्ट वाली, डिटेल एक्सप्लेनेशन वाली प्लेलिस्ट में लिंक मिलेगी, वहाँ से जाके देख लें। वहाँ उतना आपने पढ़ लिया तो आपका AMU 9th entrance के लिए उर्दू ग्रामर पूरा कंप्लीट हो जाएगा, उसको ज़रूर देखिएगा। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन हमारा 2014 से क्या है क्वेश्चन, सिफत बताइए। आपको सिफत बताना है। हमने अभी देखा सिफत क्या होते हैं, जो इस्म की अच्छाई या बुराई बताए, हालत या कैफियत बताए। ऑप्शन ए है हामिद, ऑप्शन बी है दौड़ना, ऑप्शन सी है पढ़ना, ऑप्शन डी है खूबसूरत। यहाँ पे क्या है सिफत? ऑप्शन डी है खूबसूरत। खूबसूरत क्या कर रहा है? इस्म की खासियत को बता रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 2014 से ही है। क्वेश्चन है आग बगूला मुहावरे का मतलब क्या है? ऑप्शन ए है बहुत गुस्सा होना, ऑप्शन बी है दिल जलना, ऑप्शन सी है आग उगलना, ऑप्शन डी है जल कर राख होना। यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए, बहुत गुस्सा होना। आग बगूला होने का मतलब होता है बहुत ज़्यादा गुस्से में होना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 2014 से ही है। क्वेश्चन क्या है? ज़मीर की तारीफ़ बताइए। ज़मीर क्या होता है उसकी तारीफ़ बतानी है। ऑप्शन ए है काम का होना, ऑप्शन बी है इस्म की जगह बोला जाए, ऑप्शन सी है इस्म की तारीफ़ बताए, ऑप्शन डी है इस्म की बड़ाई बताए। यहाँ पे जो सही ऑप्शन है हमारा वो है ऑप्शन नंबर बी, इस्म की जगह बोला जाए। ज़मीर क्या होती है, हमने क्या पढ़ रखा है? ज़मीर वो ऐसे अल्फाज होते हैं जो इस्म की जगह इस्तेमाल किए जाते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? Option number B. Next question हमारा काफिया किसे कहते हैं? ऑप्शन ए है मिलते जुलते जुमले, ऑप्शन बी है बार बार आने वाले लफ्ज़, ऑप्शन सी है हम वज़न और हम आवाज़ लफ्ज़, ऑप्शन डी है मुतरादिफ लफ्ज़। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन बनता है वो है ऑप्शन नंबर सी, हम वज़न और हम आवाज़ लफ्ज़ को काफिया कहते हैं। ठीक है, क्लियर है पूरा कॉन्सेप्ट। बस यहीं तक था हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। 2013 में या फिर 2013 से पहले जो क्वेश्चंस आते थे वो ऑप्शन में नहीं हुआ करते थे, वहाँ पे आपको रिटन फॉर्म में लिखना होता था। तो हमने देख लिया कि 2014 से लेके 2020-22 तक कितने ग्रामर के क्वेश्चन आए और उनका पोर्शन क्या है। अगर आप वीडियोस देखोगे जो चैनल पे अपलोड हमारे, तो आपको पता चलेगा कि यार कोई भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं है, सब कुछ जो मैम ने पढ़ाया वहीं से है। तो वीडियोज़ ज़रूर देख लेना। I am sure अगर आपने वो वीडियो देख ली तो आपका ग्रामर वाला पोर्शन हो जाना है। तो ये था हमारा पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को Subscribe करिए। चैनल पे आपको AMU 9th entrance का पूरा कोर्स मिल रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट, तो चैनल को Subscribe करिए और साथ ही साथ telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट बुक्स के पीडीएफ और नोट्स मिलने वाले हैं। This was all for today. Thank you everyone, have a nice day.